समान नागरिक संहिता पर देश में चल रही बहस के बीच कानून मंत्रालय की संसदीय स्थायी समिति की बैठक आज हुई। स्थायी समिति के अध्यक्ष और बीजेपी सांसद सुशील मोदी ने बैठक की अध्यक्षता की, जहां यूसीसी पर सभी दलों के सांसदों ने अपनी बात रखी। वहीं लॉ कमीशन भी अपने ड्राफ्ट के साथ बैठक में शामिल हुआ। तो क्या है यूसीसी की ड्राफ्ट में, देखते हैं इस रिपोर्ट में। Uniform Civil Code को लेकर लॉ कमीशन ने बेसिक फ्रेमवर्क तैयार कर लिया है, जिसमें लैंगिक समानता पर सबसे ज्यादा जोर दिया गया। लॉ कमीशन को अब तक करीब साढ़े नौ लाख सुझाव मिले हैं। यूसीसी के बेसिक फ्रेमवर्क के मुताबिक सभी की शादियां रजिस्टर्ड होगी, लेकिन ट्राइबल्स को जरूरी रियायतें दी जाएंगी। इसके साथ ही मुस्लिम महिलाओं को गुजारे भत्ता का अधिकार भी मिलेगा। इसके साथ ही सभी को अडॉप्शन का अधिकार भी दिया जाएगा। यूसीसी के लिए तैयार बेसिक फ्रेमवर्क के अनुसार बहुविवाह पर पूरी तरह से रोक लगा दी जाएगी। इसके अलावा इद्दत और हलाला पर भी रोक लगेगी। उत्तराधिकार में लड़की और लड़के दोनों को बराबर का हिस्सा मिलेगा। पति की जान चली जाने की स्थिति में और बेटा ना होने की सूरत में मुस्लिम महिला को संपत्ति का पूरा हिस्सा मिलेगा। इसके साथ ही पति के भाइयों को हिस्सा नहीं मिलेगा। वहीं सुझाव के आधार पर इसमें संशोधन भी किए जा सकेंगे। बेसिक फ्रेमवर्क के मुताबिक लिव इन रिलेशनशिप का जिक्र नहीं होगा, इसे डिस्क्लोज किया जाएगा। सभी को अडॉप्शन का अधिकार दिया जाएगा। मुस्लिम महिलाओं को भी ये अधिकार मिलेगा। शादी की उम्र 21 और 18 साल ही रखने की सहमति बनी है। तलाक के एक जैसे आधार होंगे, जो आधार पुरुष के लिए होंगे वही महिला के लिए भी होंगे। गार्डियनशिप से जुड़े कानूनों को आसान किया जाएगा। पूजा, नमाज और शादी के तौर तरीकों पर कोई रोक नहीं, सभी अपने धार्मिक नियमों का पालन कर सकेंगे। एचयूएफ पर कोई रोक नहीं होगी। ये एक टैक्सेशन का प्रावधान है जो पहले की ही तरह कायम रहेगा। ट्राइबल्स को पर्सनल लॉ में मामलों में रियायत दी जाएगी। सुझावों के आधार पर इस बेसिक फ्रेमवर्क में और भी जरूरी संशोधन किए जाएंगे। db live ki report.